हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका होम TIUTION चैनल पे। दोस्तों कंप्यूटर स्पेशल यहाँ पे कंप्यूटर के क्वेश्चन यहाँ पे वन लीनियर हम आपके लिए लेके आए हैं दोस्तों, और ये कंप्यूटर विशेष की पहली क्विज रहेगी। तो दोस्तों आप सबका स्वागत है। आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखें और लाइक करें, सब्सक्राइब करें। दोस्तों चलिए बढ़ते हैं आगे। तो दोस्तों यहाँ पे वन लीनियर आपके लिए मैं लेके आया हूँ। यहाँ पे केवल क्वेश्चन और आंसर है, ऑप्शन नहीं है यहाँ पे। और ये हमारी पहली क्विज है दोस्तों, ठीक है, computer part one by PRADEEP SIR। और लेते हैं पहला क्वेश्चन दोस्तों, कह रहा है कि कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? तो कंप्यूटर का जनक दोस्तों चार्ल्स बेबेज को कहा जाता है। दूसरा यहाँ पे प्रश्न है दोस्तों, तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर बने होते हैं, यानी तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर किस चीज के बने होते हैं? तो आईसी चिप के साथ दोस्तों, आईसी के साथ बने होते हैं, इंटीग्रेटेड सर्किट दोस्तों। अगला सवाल है दोस्तों, कंप्यूटर की वह कौन सी पीढ़ी है जिसे माइक्रो प्रोसेसर द्वारा बनाया जाता है? तो दोस्तों माइक्रो प्रोसेसर बाजार में आया था चौथी पीढ़ी में, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट सवाल है। अगला सवाल है दोस्तों, पेस एक सुपर कंप्यूटर है जिसका निर्माण किया गया था डीआरडीओ द्वारा। अगला सवाल है दोस्तों कि अबैक्स का आविष्कार कहाँ हुआ था? तो अबैक्स का आविष्कार दोस्तों चीन में हुआ था, ये पहले पीढ़ी के कंप्यूटर थे। अगला सवाल है, पीसी को चौथी पीढ़ी का कंप्यूटर समझा जाता है तथा इसमें होता था या होता है माइक्रो प्रोसेसर। दोस्तों माइक्रो प्रोसेसर आया था चौथी पीढ़ी में, जबकि तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर आईसी के बने होते थे, पहली पीढ़ी के वैक्यूम ट्यूब से बने होते थे, ठीक है दोस्तों। अगला सवाल है दोस्तों, पहली पीढ़ी का कंप्यूटर सर्किटरी के लिए किसका प्रयोग करता था? दोस्तों वैक्यूम ट्यूब का। पोप आठ नामक कंप्यूटर किस पीढ़ी में बाजार में उतारा गया था? तो दोस्तों पोप आठ नामक कंप्यूटर तीसरी पीढ़ी में आईसी चिप के साथ बाजार में उतारे गए थे। अगला सवाल है दोस्तों, G I G O garbage in garbage out शब्द किससे संबंधित है दोस्तों? तो कंप्यूटर की एक्यूरेसी से संबंधित है जी आई जी ओ। अगला सवाल है दोस्तों, सीपीयू में क्या-क्या होते हैं भाई? तो सीपीयू में कंट्रोल मेमोरी, कंट्रोल होता है, मेमोरी होता है वो, तथा अर्थमेटिक और लॉजिक यूनिट होते हैं, ठीक है दोस्तों। और अर्थमेटिक लॉजिक मेमोरी में रजिस्टर होते हैं, ठीक है। तो तीन चीजें मुख्य रूप से पाई जाती हैं, कंट्रोल, मेमोरी और लॉजिक यूनिट, जिनमें होती है अर्थमेटिक और लॉजिक यूनिट, ठीक है। अगला सवाल है दोस्तों, सीपीयू के अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट यानी एएलयू में क्या होते हैं? तो रजिस्टर होते हैं। अगला सवाल दोस्तों, प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग क्या होते हैं, यानी सीपीयू के तीन भाग क्या क्या हैं दोस्तों? एएलयू, कंट्रोल यूनिट और रजिस्टर, ठीक है दोस्तों। तो प्रोसेसर के तीन भाग होते हैं, एएलयू, कंट्रोल यूनिट और रजिस्टर दोस्तों।
अगला सवाल दोस्तों, सीपीयू और 110 के बीच सिग्नलों के मूवमेंट को कौन नियंत्रित करता है? तो सीपीयू और कंट्रोल, सीपीयू और 110 के बीच सिग्नलों के मूवमेंट को कंट्रोल यूनिट नियंत्रित करता है। अगला सवाल है दोस्तों, कंप्यूटर के सीपीयू का फंक्शन क्या है? तो सीपीयू का जो फंक्शन है दोस्तों, गणनाएँ करना और प्रोसेसिंग करना। अगला सवाल लेते हैं दोस्तों, इंफॉर्मेशन सिस्टम में अलग न्यूमेरिक डाटा सामान्यतः क्या रूप लेता है? तो दोस्तों इंफॉर्मेशन सिस्टम में अलग न्यूमेरिक डाटा सामान्य तौर पर नंबर और अल्फाबेटिकल कैरेक्टर का रूप लेता है। अगला सवाल है दोस्तों, माइक्रो प्रोसेसर जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है उसे खाली स्थान भी कहा जाता है, तो माइक्रोचिप भी उसे कहते हैं। अगला सवाल लेते हैं दोस्तों, प्रमुख मेमोरी खाली स्थान के समन्वय में काम करती है। तो दोस्तों प्रमुख जो मेमोरी होती है हमारी मेन मेमोरी होती है वो सीपीयू के समन्वय में काम करती है। अगला सवाल दोस्तों, सभी तार्किक और गणित यानी सभी लॉजिकल और मैथमेटिकल ऑपरेशन कंप्यूटर द्वारा किए जाते हैं, कंप्यूटर के किस पार्ट पर? तो सीपीयू द्वारा दोस्तों, यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के द्वारा। अगला सवाल दोस्तों, कंप्यूटर में अधिकांश प्रोसेसिंग सीपीयू में होती है। एएलयू खालिस्तान का परिचालन संपन्न करता है, तो दोस्तों एएलयू अर्थमेटिक गणनाओं का परिचालन संपन्न करता है। अगला सवाल दोस्तों, कंपेयर क्या है? तो कंपेयर एएलयू का यानी अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट का अर्थमेटिक कार्य है। अगला सवाल दोस्तों, प्रोसेस्ड डेटा को क्या कहते हैं? तो आउटपुट। सूचनाओं के असीमित भंडार को, अव्यवस्थित क्रम को हम दोस्तों डाटा कहते हैं। जब इस डाटा को सुव्यवस्थित क्रम में दर्शाया जाता है, मशीनी कोड में, मशीनरी लैंग्वेज में चेंज किया जाता है सिस्टम के द्वारा, तो उसे हम इनपुट कहते हैं, यानी इंफॉर्मेशन बन जाती है वो, ठीक है। और जब पूरा का पूरा डाटा अपना काम कर लेता है, प्रोसीड हो जाता है, उसको हम फिर आउटपुट कहते हैं। अगला सवाल दोस्तों, कंप्यूटर के सभी भागों के बीच समन्वय स्थापित करता है, यानी सामंजस्य स्थापित कौन करता है दोस्तों? कंट्रोल यूनिट। कंप्यूटर के सभी भागों में सामंजस्य बैठाने का काम कंट्रोल यूनिट करती है। इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किसके द्वारा होता है दोस्तों? तो सीपीयू के द्वारा इनपुट को आउटपुट में बदला जाता है। अगला सवाल है दोस्तों, कंप्यूटर का नियंत्रक भाग क्या कहलाता है? तो दोस्तों सीपीयू को ही कंप्यूटर का नियंत्रक भाग कहते हैं। कंप्यूटर की क्षमता क्या असीमित है या सीमित है या तय नहीं कर सकते दोस्तों? तो इसका आंसर आएगा कंप्यूटर की क्षमता सीमित होती है। अगला सवाल दोस्तों कि मनुष्य की स्मरण शक्ति कंप्यूटर की तुलना में क्या होती है? तो दोस्तों मनुष्य की स्मरण शक्ति कंप्यूटर की तुलना में सामान्य होता है, क्योंकि कंप्यूटर में एक बार जो चीज स्टोर हो जाती है वो आप कभी भी उसको निकाल सकते हैं। अगला सवाल दोस्तों, कंप्यूटर को किस प्रकार की बुद्धि की संज्ञा दी जाती है? तो कंप्यूटर कृत्रिम बुद्धि का एक उपकरण है दोस्तों।
अगला सवाल है दोस्तों, ईडीपी क्या है? तो ईडीपी का फुल फॉर्म दोस्तों electronic data processing. Electronic data processing को ही शॉर्ट रूप में ईडीपी कहते हैं। अगला सवाल है दोस्तों, डेटाबेस में खालिस्तान फील्ड्स कैलकुलेशन करने के लिए प्रयुक्त नंबर स्टोर होता है। तो नंबरों का प्रयोग करते हैं दोस्तों न्यूमेरिक में, ठीक है। अगला सवाल है दोस्तों, डेटा प्रोसेसिंग का अर्थ क्या है? तो डेटा प्रोसेसिंग का अर्थ है दोस्तों वाणिज्यिक उद्योग के लिए जानकारी तैयार करना। जैसे मैंने आपको बताया कि जब भी हम कोई इनपुट देते हैं तो वो हमेशा एक डाटा होता है, डाटा को एक सुव्यवस्थित क्रम में दर्शाते हुए इंफॉर्मेशन बन जाती है और प्रोसेस डाटा को हम आउटपुट कहते हैं। अगला सवाल दोस्तों, किसी व्यवस्था के लिए कंप्यूटरीकरण में आवश्यकता होती है दोस्तों सबसे पहले दृढ़ इच्छा शक्ति की, संबंधित वित्तीय संसाधनों की, जनशक्ति के प्रशिक्षण की तथा एक अत्याधुनिक संरचना की दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल दोस्तों, लैपटॉप क्या है? हल्के वजन वाले कंप्यूटर जो एक छोटे से बैग में फिट हो जाते हैं उनको हम लैपटॉप कहते हैं। अगला सवाल दोस्तों, कंप्यूटर की बुनियादी संरचना का विकास किसने किया था? तो दोस्तों चार्ल्स बेबेज को ही कंप्यूटर का जनक कहा जाता है क्योंकि उन्होंने कंप्यूटर की बुनियादी संरचना का विकास किया था, ठीक है। इंटेल द्वारा किस कंप्यूटर प्रोजेक्ट का निर्माण किया जाता है? तो दोस्तों इंटेल कंपनी द्वारा माइक्रो प्रोसेसर का निर्माण किया जाता है। अगला सवाल है दोस्तों, डिजिटल कंप्यूटर की कार्य पद्धति का सिद्धांत क्या है? तो दोस्तों डिजिटल कंप्यूटर हमेशा गणना और तर्क पर काम करते हैं। और दोस्तों चार्ल्स बेबेज द्वारा निर्मित एनालिटिकल इंजन क्या है? मैकेनिकल, ठीक है, उसका नाम था मैकेनिकल कंप्यूटर। अगला सवाल है दोस्तों, सबसे बड़ा, सबसे तेज और सबसे महंगा कंप्यूटर क्या है? Super computer. और दोस्तों आगे बढ़ते अगले क्वेश्चन पर, कंप्यूटर में आईसी चिप के उत्पादन के लिए किसकी आवश्यकता होती है या आईसी चिप किसके बने होते हैं दोस्तों? सिलिकॉन ऑक्साइड के दोस्तों, तो सिलिकॉन के बने होते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा पहला पार्ट, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन उन्होंने लिए हैं, बिल्कुल पहला शुरुआत है यहाँ पे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। और दोस्तों अंत में इतना बताना चाहूँगा कि अगर आप इस सब की पीडीएफ लेना चाहते हैं तो अगर आपको आपको लेना है पीडीएफ तो आपको इस नंबर पे nine four six eight one six four seven four two पर डेढ़ सौ रुपये की पेमेंट करनी है दोस्तों। ये आपके एग्जाम तक रहेगी। डेली आपको पीडीएफ इस प्रकार की, कभी कंप्यूटर की, कभी जीके की, इस प्रकार की मिलते रहेंगे दोस्तों। तो अगर आप लेना चाहते हैं तो आपको इस नंबर पर पेमेंट करना है और व्हाट्सएप पे स्क्रीनशॉट भेजना है अपनी पेमेंट का, हम आपको डेली पीडीएफ देंगे दोस्तों। धन्यवाद।